हेलो दोस्तों, स्वागत है BHAKAT COMMUNICATION के एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आप झारखंड से हैं और अगर आप इससे पहले झारखंड e kalyan scholarship का फॉर्म भरे होंगे, मीन्स 2022-23 एकेडमिक ईयर में e kalyan scholarship का फॉर्म भरे होंगे, तो दोस्तों अभी जो है आप लोगों के लिए एकेडमिक ईयर 2023-24 का जो है ओपन कर दिया गया है। मीन्स आप अभी जो है 2023-24 का जो है e kalyan scholarship का फॉर्म भर पाएंगे। बट दोस्तों जब आप यहाँ पे लॉगिन करने की कोशिश कर रहे हैं, मीन्स स्टूडेंट लॉगिन 2023-24 ये जो ऑप्शन है दोस्तों, इसमें लॉगिन आप जब कर रहे होंगे तो आपको हो सकता है ये एक error means please verify login details, या फिर दोस्तों ये एक एरर है नो डिटेल्स फाउंड, इस प्रकार का दोस्तों ये एरर आपको देखने को मिल रहा होगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं दोस्तों कि ये जो एरर है ये क्यों आ रहा है, इसको कैसे फिक्स करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में हम लोग जो है कंप्लीट जानने वाले हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको जो है ना ये e kalyan का जो ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों, आपको इस पर आ जाने होंगे, जिसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। इसके बाद दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, देखिए ये जो स्टूडेंट लॉगिन पोस्ट मैट्रिक 2023-24 लिखा हुआ है ना दोस्तों, तो आपको इस पर ही क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं post matric within state login, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपके पास एक न्यू पेज मतलब खुल के आ जाएगा जिसमें आप लोग लॉगिन कर पाएंगे। तो लॉगिन करते टाइम दोस्तों आप लोगों को कुछ इस प्रकार का जो है एरर दिख रहा है। तो दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, ये जो forgot password का जो ऑप्शन है ना दोस्तों, इसमें ही दोस्तों हम लोग जाएंगे और यहीं से दोस्तों हम लोग जो है अपना डिटेल्स सब कुछ जानने वाले हैं। मतलब अपना यूज़र नेम मीन्स आपका मोबाइल नंबर भी यहाँ से जानने वाले हैं, साथ ही दोस्तों आप जो है पासवर्ड भी यहीं से प्राप्त कर सकते हैं या फिर न्यू पासवर्ड बना सकते हैं। तो ये दोनों में से कोई सा भी एरर हो, आप इस वीडियो को देख के मतलब देखने के बाद आप जो है इस एरर को फिक्स कर सकते हैं। तो forgot password पर जैसे क्लिक करेंगे ना, आप लोगों के पास कुछ इस प्रकार का जो है इंटरफेस देखने को मिलेगा। अभी दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, इसमें देखिए आपको चार ऑप्शन दिख रहे होंगे, बट दोस्तों आपको जो सेकंड वाला जो ऑप्शन है ना कैंडिडेट, आपको इस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों इंटर मोबाइल नंबर, जी हाँ दोस्तों इंटर मोबाइल नंबर मीन्स दोस्तों इससे पहले जब आप e kalyan scholarship का फॉर्म भरे होंगे, मीन्स दोस्तों आप जब 2022-23 सेशन इन मीन्स एकेडमिक ईयर का फॉर्म भरे होंगे, उस टाइम जो भी मोबाइल नंबर आप दिए होंगे उस मोबाइल नंबर को आप यहाँ पे फिलअप करेंगे और गेट ओटीपी पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों आप जो मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल किए होंगे ना, उसमें एक ओटीपी भेजा गया है, उस ओटीपी को आप यहाँ पे फिलअप करेंगे। इसके बाद ये जो कैप्चा आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, इस कैप्चा को इसमें फिलअप करके सबमिट पे क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें आपका नाम, इसमें आपका मोबाइल नंबर, इसमें आपका ईमेल आईडी, इसमें तो रजिस्ट्रेशन टाइप आपका पोस्ट मैट्रिक मीन्स आपका जो पोस्ट मैट्रिक आपका जो टाइप होता है वो दिख जाएगा। तो इसमें दोस्तों ओटीपी फिलअप करेंगे और कैप्चा फिलअप करके जो है सबमिट पे क्लिक करेंगे।
इसके बाद दोस्तों आपको ये जो ऑप्शन है ना दोस्तों, इसमें आप लोगों को ओके करना होगा। इसके बाद देखिए दोस्तों आपका यूज़र आईडी में आपका मोबाइल नंबर ही दिख जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको एक पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट करने होंगे और जैसा पासवर्ड आप क्रिएट करेंगे ना दोस्तों वैसा ही पासवर्ड आपको सेम कंफर्म करने होंगे। और आपको पासवर्ड कैसा होना चाहिए दोस्तों, मान लीजिए इंडिया है, मैं इंडिया ही एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ। मान लीजिए आपका नाम इंडिया है, समझ रहे हैं ना, तो इंडिया का आई जो है वो कैपिटल रखिए, एन डी आई ए आप स्मॉल रखिए। इसके बाद एट द रेट में आप कोई सा भी स्पेशल कैरेक्टर रख सकते हैं। मैं यहाँ पे special character at the rate ही रखा हूँ, तो आप कोई सा भी रख सकते हैं। इसके बाद one two three three two one कोई सा भी आप तीन चार नंबर आप रख सकते हैं। और इसमें दोस्तों आप लोगों का आठ डिजिट से ज़्यादा होना चाहिए, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, मेरा नौ डिजिट है तो मेरा काम चल जाएगा। तो आप पासवर्ड को यहाँ पे देंगे न्यू पासवर्ड में और इसी पासवर्ड को फिर से आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे, मीन्स कंफर्म में भी वही पासवर्ड आप यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद जो भी कैप्चा आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, कैप्चा को फिलअप करके सबमिट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए दोस्तों आपका ये जो ऑप्शन है ना, मीन्स ये पॉपअप है, आपको दिख जाएगा कि आपका जो पासवर्ड है ना दोस्तों वो चेंज हो चुका है और आप लोगों का जो न्यू क्रेडेंशियल है उससे आप अभी लॉगिन कर पाएंगे। तो दोस्तों आप इसको ओके पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, होम पेज में आ जाएंगे। फिर दोस्तों आप लोग स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद पोस्ट मैट्रिक पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, इसमें आप अपना जो है यूज़र नेम मीन्स आपका जो है मोबाइल नंबर और इसमें पासवर्ड जो आप रखे होंगे, जैसे मैं आप लोगों को एग्जांपल समझाया हूँ तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग तो आप पासवर्ड रखे होंगे, उस पासवर्ड को आप यहाँ पे फिलअप करेंगे, कैप्चा फिलअप करके लॉगिन पे क्लिक करेंगे। चलिए मैं लॉगिन करके भी मैं दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों इसमें मेरा नाम आ गया है, मीन्स मैं जो हूँ सक्सेसफुली लॉगिन कर चुका हूँ। तो आप लोग इसमें देख सकते हैं आप लोगों का जो अप्लाई का भी ऑप्शन यहाँ पे दिख गया है। तो दोस्तों आप लोग किस प्रकार आप अपने जो है यूज़र नेम और पासवर्ड को जान पाएंगे, स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को इस वीडियो में समझाने की कोशिश किया हूँ। अगर आपका प्रॉब्लम ये है या फिर ये है, ये दोनों प्रॉब्लम के अलावा कोई तीसरा प्रॉब्लम नहीं आएगा लॉगिन करते के लॉगिन करते टाइम, है ना। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और चैनल पर नहीं होंगे दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।